हेलो बच्चो गुड वर्णिंग आज हम जा रहे हैं क्लास 10 का साइंस का केमिकल रियक्स्टन और केमिकल इक्वेशन चेप्टर का पार्ट 3 देखने देखते हैं आगे पार्ट 1 और पार्ट 2 देख चुके हैं पहले ही अब पार्ट 3 देखने वाले हैं हाँ देखते हैं पिछला क्लास में हम क्या क्या देखे थे हैं सबसे पहला क्लास में देखे थे हैं हम रियक्टेंड की से कहते हैं इसके बाद देखे थे product, इसके बाद देखे थे chemical reaction, इसके बाद देखे थे types of chemical reaction, लास्ट क्लास में देखे थे हैं यानि class part 2 में देखे थे हम, पहिला combination reaction, इसके बाद देखे थे decomposition reaction, इसके बाद देखे थे reactivity series, एन एक सक्रियता सिरेनी, एक बार सबको रिभाइच करते हैं जैसे reactant क्या होता है जो अभिकिरिया भाग लेता है उसे क्या बोलते हैं अभिकारत जो अभिकिरिया के बाद मिलता है उसे बोलते हैं product या उत्पाद रसानिक परिवारतन को रसानिक अभिकिरिया कहते हैं टाइप सोप केमकर रियक्षण याने रशानिक अभिकर्या परकार उसे पहला था कमभिनेशन रियक्षं उसको हिंदी वोलते हैं स्कheenड़ी अभिकर्या्ट जिसमें कावगा दो एलिमेंट कि एक लिएक अधिक भागों तुटता है उसे इसके बाद पढ़ेती शीरीज के आथा सक्रियता स्रेणी हम लोग देखें सबसे पहले के सक्रियता स्रेणी में का होता है पहले पोटेसियम आता है जो सबसे मुस्ट रिक्टिव था यानिक अधिक सक्रिय था इसके बाद का था पोटेसियम कहो ना सोडियम का कैल्सियम इस तरह से आगे बढ़ते वे था कहो ना का मगर अल्ला जाने फेमस सनम फेमस सनम प्रेम बिवा होता है कि देखें तेरी एक्टिविटिस हम कोई याद होना चाहिए जरूरी याद होना तब तो आगे देखेंगे डिस्प्रस्मेंट रियक्षान भिस्थापन अभी गिरिया देखने के लिए हमको इतना याद होना चाहिए मानते हैं कि आप लोग के याद होगा अगर जालते हैं हम Displacement Reaction क्या देखते हैं अब Displacement Reaction क्या होता इसको देखते हैं एक बार Displacement Reaction क्या है देखें Displacement Reaction दोज केमकल रियक्शन इन वीच इन वीच और मोर रियक्टिव एलिमेंट डिस्प्लेश दा लेस रियक्टिव एलिमेंट फ्रोम देयर कंपाउंड इसको डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन क्या बोल रहा है कि एक ज्यादा रियक्टिव एलिमेंट जो है कि कम रियक्टिव एलिमेंट को उसके कम पाउंड से हटा देगा हिंदी में क्या देखते हैं विस्थापन अभिकिरिया वैसी एसाइनिक अभिकिरिया जिसमें एक अधिक अभिकिरिया सील ततो कम अभिकिरिया सील ततो को उसके योगिक से हटा देता है उसे क्या बोलते हैं बिस्तापान अभिकिर्या ज्यसे देखते हैं हम क्यास अड़ा रहा है ज्यसे में क्या है हाँ एक सी यू एस ओफोर beliefs that 추 Denise Agency कॉपर जो है कि आइरन से नीचे है यान JESका पर कोह है कि आ एরन से कंप अभिकिर्या सील है तहीं क्या हो जाएगा FE जो है FE SO4 बन जाएगा Iron कहा होगा Copper को वहाँ से हटा देगा तो क्या बन गया FE SO4 तो क्या किया Iron जो है कि Copper हो गया कि Displace कर दिया एनिक FE जो है CU को उसके योगिक से हटा दिया बाहर निकाल दिया इसे क्या बलेंगे Displacement Reaction और आगे देखते हैं जैसे और आगे देखते हैं क्या है FE SO4 प्लस Magnesium FE SO4 Magnesium क्या है Iron से जो है Magnesium क्या है उपर है यानि कि Iron FE Jeans से क्या है Comb अभिक्रियासिल है यानि कहा होगा Magnesium जो है कि Iron को हटा देगा जैसे में क्या होगा यहां क्या बन जाएगा MgSO4 क्या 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 हटा दिया magnesium iron को iron क्या होगा बाहर निकल जाएगा इसे क्या बोलेंगे displacement reaction यहां इसको हटा दिया बाहर और आगे देखते हैं if gameplay अजयां जैसे में हें कि जांके मेंद कर गया देखते हैं क्या हो होता है कम अभी क्रिया सीर क्या होगा इसको हटा देगा जिसे क्या बन जाएगा यहां पर एफ के एफ क्या बन गया के एफ प्लस येल टू बाहर आ गया अगा ऐसा होगा एक और हम देख लेते हैं इसमें एक्जामपल किaları जैसे में नश्डोड श्रक्ण आदि हो इसको अभिक्रिया करा दियें मैंग्नेशियम से तो किया होगा जो पोटेसियम जो है कि मैंगनेसियम से क्या है कम अभिक्रियसील तो किया मैंगनेसियम जो है कि पोटेसियम को हटा पाएगा नहीं ना इसमें क्या हो जागा नो रियक्षन कोई रियक्षन नहीं होगा आगे देखते हैं अब नेक्स्ट अगी लाका है एक जो थर्मिक रियक्षान अब हमको जो है कि सबसे डॉबल डिस्प्रस्मेंट रियक्षान यानि कि दुवी भी स्थापन अभेकिरिया देखने से पहले हमको क्या देखना होगा एक जो थर्मिक रियक्षन एक जो थर्मिक रियक्षन देखते हैं क्या होता है एक जो थर्मिक रियक्षन क्या है एक जो थर्मिक रियक्षन दो जो रियक्षन इन वीच एनर्जी इज रिलीज डिरिंग दा केमिकल रियक्षन यहनि यह क्या है रसाइनिक अभिकिरिया का समय जो है कि क्या होगा इनर्जी रिलिज होगा यानि कि उर्जा मुक्त होगा जिसे क्या है उस्मा छेपी अभिकिरिया वैसी रसाइनिक अभिकिरिया जिसमें अभिकिरिया के समय उर्जा मुक्त होती है करें से क्या काते हैं उसमा छे पी अभी किया है जैसे में हम सी प्लस ओ टू कारबन जो है कि जल गया उकसिजन के उपार सिती में तो क्या बनता है shock 2 और हम लोग के हीट भी तो मिलता है ना हीट मिलता है प्लस लाइट मिलता है झाल कि क्या हो गया और जाही если हीट है हीट का मुख्त हो रहा है ना 6 6 मिला और क्या मिला हीट मिला लाइट मिला यह सब क्या है उर्जा ही तो है आगे देखते हैं और यहां पर लखते हैं इसका हम मैं जैसे मैं CH4 यह क्या है मिथेन है गैस है जलेगा तो क्या बनेगा CO2 plus H2O plus heat तो क्या हो गया इसमें उर्जा मुक्त हुआ हीट निकला इसमें उर्जा मुक्त हो रहा है इससे क्या बलेंगे उसमा छेपी अबेकिरिया जैसे हम कहा दिया गुल्कोज C6H12O6 क्या होता है C6H12O6 गुल्कोज यह जो है कि ऑक्सीजन के उपस्थिती में तूटकर क्या देता है हमको CO2 plus H2O plus energy क्या भी उर्जा हुआ इसलिए क्या होगा हम लोग रियक्शन समय क्या दे रहा ही रियक्शन समय उर्जा इसमें मुक्त हो रहा है इसे क्या बोलेंगे एक जो थर्मिक रियक्शन याने कि उसमा छेपी अभी किरिया नेक्श देखते हैं आगे आगे क्या है इंडो थर्मिक रियक्शन कहने के मतलब क्या है उसमा सोसी अभी किरिया क्या होता है देखते हैं इंडो थर्मिक रियक्शन Those chemical reactions which energy is absorbed during the chemical reaction यहने क्या बोल रहा है रशायनिक अभिकिरिया के समय इसमें क्या होगा इनर्जी को औरसोशन होगा इसमें देखिए उसमा सोशी अभिकिरिया नाम पास चल रहा है उसमा सोशी यहने क्या उसमा लेगा वैसा रशायनिक अभिकिरिया जिसमें अभिकिरिया का समय उर्जा का आउसोसन होता है उसे क्या कहते हैं उसमा सोसी अभिकिरिया इसे इसका एजांबल देखते हैं हम क्या होता है जैसे हम लोग पहले सहीं पढ़े हैं CACO3 CACO3 इसको हीट देते हैं तब तो तूटता है CACO2 में यहनि क्या होगा इसमें हीट देना पढ़ रहा है उर्जा देना पढ़ रहा है इसमें क्या होगा उसमा सोसी अभिकिरिया और देखते हैं इसका क्या है जैसे कि AGBR AGBR इसको भी हीट देंगे तो क्या बन जाएगा AG पलस BR2 और आगे देखते हैं क्या होगा जिससे कि हम देख लिए हैं क्या ची एने सी एल इसको भी हीट देंगे तो क्या होगा इसमें उर्जा हमको देना पढ़ रहा है आगे देखते हैं एक और क्या है? और रिफेरम सी एबल रिएक्षण क्या होगा अग्या होगा वत कर्मानिय अभीकिरिया थे चाहरे न होता है? occur और take place in both direction each called reversible reaction वैसी एसानिक अभिकिरिया जो दोनों दिसाओं में होता है उसे क्या बोलते हैं उतकर्मानिय अभिकिरिया उतकर्मानिय अभिकिरिया आगे दखते हैं क्या है इसका example दखते हैं उतकर्मानिय अभिकिरिया का जैसे में पहिला example क्या है N2 प्लस O2 यहां पर क्या बनाता है NO2 यह जो है कि दोनों दिसाओं होता है इधर से इधर भी हो सकता है यानि कि N2 प्लस O2 में लाकर NO2 भी बन सकता है और NO2 जो है कि टुट भी सकता है N2 प्लस O2 में क्या होगा दोनों दिसाओं में हो रहा है जैसे में हम दखते हैं क्या ची एन टू प्लस एजटू क्या बनता है एन एजट्री एन टू प्लस एजटू एन टू प्लस एजटू क्या बनता है एन एजट्री यह क्या होता है दोनों दिसाओं में इधर से इधर और इधर से भी इ देखते हैं क्या जैसे कि एजी बी आर यह जो है कि एजी प्लस बी आर टू इभी क्या होता है दोनों दिस्वाम में होता है एक और देखते हैं जो है कि बहुत इंपोर्टेंड है जैसे कि CH3COOH प्लस C2H5OH यह जो है कि अभिकिरिया कर क्या बनता है CH3COOC2H5 प्लस H2O यह भी क्या होता है दोनों दिस्वाम में होता है इसका नाम है एसिटिक एसिड इसका नाम क्या है इसके बाद इक बन गया एक प्रका कि इथर बन गया इसके नाम है इथार इथेनोवेट अब क्या बन गया वाटर इसको याद जरूरू रखे गए जहांब को नेक्स रखते हैं आगे अब अगला का है इरिवर्सियबल रियक्षान यानि कि अनुद करमानी अभिक्रिया इरिवर्सियबल रियक्षान क्या है जो कि दोनों दिशाओं में नहीं होगा जैसे में C प्लस O2 क्या C प्लस O2 कार्बन जो है कि जल गया तो क्या बन गया CO2 क्या CO2 वापस हो सकता है कार्बन में नहीं लक्डी जलने के बाद धूमण बन गया धूमण से क्या वापस लक्डी बना सकते हैं नहीं क्या होगा only एक दिशा में होगा जैसे में CH4 प्लस O2 यह क्या बन गया CO2 प्लस H2O क्या धूमण और पाने से वापस में बना सकते हैं नहीं वापस नहीं बना सकते हैं ठीक क्या हो गया only एक दिशा में जैसे के सी ए चोड़े नहीं देखते हैं काफी हो जगा इतना याम पल ठीक है आज के लिए इतना ही इसको आप याद करके आएगा जदा हो जागा फिर और आगे पढ़ते रहिए इसको याद भी करना बहुत जरूरी है क्या कि याम में आता है सब थैंक यू लेट सॉल